हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel technical Maurya ji. Friends, आज वीडियो में बात करने लगा हूँ Vivo Y21 device के अंदर आप shake to turn on the flashlight setting कैसे करेंगे और इससे क्या होता है, आप इसको कहाँ पे यूज़ करेंगे और कब यूज़ करेंगे। फ्रेंड्स, सब हम आपको अपने वीडियो में बताएंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। तो friends, shake to turn on the flashlight setting होता है कि आप अपने फ़ोन को झटके से हिलाओगे तो आपका जो फ़्लैश लाइट है वो ऑन हो जाएगा। आपको अपने फ़्लैश लाइट के लिए अपने मेनू बटन को भी नहीं दबाना होगा, ना ही आपको अपने पावर बटन को दबाना है, ना ही आपको अपने वॉल्यूम बटन को दबाना है। सिंपल आपको अपने फ़ोन को ऐसे हल्का से झटका दोगे, आपका जो फ़्लैश लाइट है वो ऑन हो जाएगा। फ्रेंड्स, आपका सिर्फ लाइट ऑन रहेगी और इसके बाद आपका जो फ़्लैश लाइट है वो ऑन हो जाएगी। फ़ोन में है और काफ़ी अच्छा फीचर्स है, जब आप इसको यूज करेंगे आपको भी काफ़ी अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स, इसको यूज कैसे करना है, इसको ऑन कैसे करना है, चलिए हम आपको सेटिंग में चलते हैं और आपको बता देते हैं आपको अपने फ़ोन में shake to turn on the flashlight setting कैसे करना है। तो फ्रेंड्स, आपको फर्स्ट नंबर में अपने सेटिंग को क्लिक करना है। आप जैसे सेटिंग को क्लिक करोगे सेटिंग में कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा आपको देखने को। तो आपको थोड़े से स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और यहाँ पे आपको मिलता है शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी का ऑप्शन, तो आपको उस पर क्लिक करना है। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे यहाँ पे आपको बहुत सारे सेटिंग आ जाते हैं। तो आपको यहाँ पे मिलता है स्मार्ट मोशन का ऑप्शन, आपको उस पर क्लिक करना है। आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको मिल रहा है स्मार्ट मोशन का ऑप्शन, तो आपको इस पर क्लिक करना है। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे आपको यहाँ पे नीचे मिलता है shake to turn on the flashlight. आप देख रहे हैं ये वाला ऑप्शन है, तो आपको इसके आगे एक बटन मिलता है जिसको आपको एनेबल करना है। आप देख रहे हैं इसको आपको एनेबल करना होगा। तो आप जब इसको एनेबल कर दोगे आपके फ़ोन में ये फ़्लैश लाइट ऑन हो जाएगा। जब भी आप अपने फ़ोन को झटका दोगे आपका जो फ़्लैश लाइट है वो ऑन हो जाएगा। आपको अपने फ़्लैश लाइट को ऑन नहीं करना होगा, सिंपल आपको अपने फ़ोन पे हल्का से झटका देना या आपको फ़ोन को ऐसे हाथ में लेके हल्का से हिला देना है और इसके बाद जो आपका फ़्लैश लाइट है वो ऑन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसमें क्या है कि अगर आपके फ़ोन का जो लाइट है अगर ऑफ रहेगी तो नहीं जलेगा। आप जब उसको झटका दोगे तो आपके फ़्लैश लाइट जो आपके डिस्प्ले की लाइट है वो ऑन होनी चाहिए। आपके डिस्प्ले का जो लाइट है अगर ऑन रहेगी तो आप जैसे अपने फ़ोन को झटका दोगे आपका फ़ोन का जो लाइट फ़्लैश लाइट है वो ऑन हो जाएगी और आपको आपके लॉक स्क्रीन के ऊपर भी ये ऑन हो जाएगा और आपका जो होम स्क्रीन है वहाँ पे भी आप झटका दोगे तो आपका फ़ोन का जो फ़्लैश लाइट है वो ऑन हो जाएगी। आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको मिल भी रहा है shake to activate the flashlight on the home और lock screen with the display on. तो आपको यहाँ पे मिल रहा है कि आपका जो होम स्क्रीन और लॉक स्क्रीन के ऊपर जब आप यहाँ पे इसको झटका देंगे तो आपका जो फ़्लैश लाइट है वो ऑन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस तरह आप अपने फ़ोन में इसको यूज कर सकते हैं और काफ़ी अच्छा है आपके फ़ोन में अगर ये यूज करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर लें, शेयर कर लें। अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।